नमस्कार मजिगनेश ओल्ट न्यूस से सोशल मीडिया पर एक वीडियो साजा किया जा रहा है जहां पर यूनिफर्म पहने हुए एक व्यक्ति को अपनी राइफल के साथ कर्तब बाजी करते हुए देखा जा सकता है वीडियो के साथ साजा किया जा रहे एक प्रचलित दावे के अनुसार ये व्यक्ति गुजराती जैन परिवार से तालुक रखते हैं इनका नाम नीरवशा है जिन्हें अमेरिकी सेना में शामिल किया गया है एक और सोशल मीडिया उप्योग करता सैयद सलीम की माने तो ये गुजराती मूल के नीरवशा नहीं बलकि उत्तरप्रदेश से सैयद हमीदुल हसंथ है हाला कि वीडियो की परताल करने पर दोनों ही दावे तत्याखीन साबित होते हैं तो आएए देखते हैं कि कैसे ये दावे निराधार हैं और गलत हैं सबसे पहले वीडियो में दिख रहे एक बोड पर नजर पड़ती है जहां लिखा है वर्ल्ड ड्रिल चैंपियंशिप ग्रिल का सामान्य शब्दों में अर्थ अभ्यास होता है जिससे हमें पता चलता है कि ये कोई सेन्य अभ्यास या गतिविदी नहीं है ये एक वाशिक प्रत्योगिता है जहां पर प्रत्योगी राइफल के साथ कर्तब दिखाते हैं लेकिन हम अभी तक यह नहीं पता लगा पाए थे कि वीडियो में दिखरा व्यक्ति भारतिय मूलका है की नहीं। इसके बाद हमने वीडियो एक और बार देखा तो हमें पता चला कि वीडियो में जो आदमी ने यूनिफॉर्म पहन रखी है उसके उपर उसका नाम लिखा हो सकता है। और हमें आलेहांद्रो पुलिनो नाम की एक प्रतियोगी का वीडियो मिला लेकिन वीडियो में यूनिफॉर्म पर कोई नाम नहीं लिखा था। जिसके बाद हमने आलेहांद्रो पुलिनो को फेस्बुक पर ढूंडा और हमें उनके द्वारा पांच महिने पहले साजा किया हुआ एक समान वीडियो मिला। उनकी पोस्ट की मुताबिक वे 2019 की प्रतियोगिता में अवल आये थे। आगे Alt News से बादचीत करते हुए पुलिनो ने हमें बताया कि वे ना ही भारतियम मूल के हैं और ना ही अमेरिकी सेना में। आगे और बादचीत करते हुए उन्होंने ये भी कहा कि वे ये प्रतियोगिता में सिर्फ मज़े के लिए भाग लेते हैं। इस तरह के कोई भी वीडियो या तस्वीर को आप Alt News के WhatsApp नमबर या Alt News की एप्लिकेशन पर तथ्यजाज करने के लिए भेज सकते हैं। धन्यवाद।